अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं शाज़ेब और जिस कोर्स को आज हम डिस्कस करने वाले हैं अपना टीचर प्लेटफॉर्म से वो है बिजनेस मैथमेटिक्स एंड Statistics. ये कोर्स 100 मार्क्स का कोर्स है और Bcom part 1 के प्रैक्टिकल कोर्सेज में एक बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट कोर्स है जिसमें बच्चे ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि वो पास हो जाएं, मगर हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि बच्चे किस तरीके से मार्क्स को गेन करें, किस एरियाज पे फोकस करके वो ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हैं। क्योंकि प्रैक्टिकल कोर्सेज ऐसे कोर्सेज होते हैं जिसमें बच्चा 100 आउट ऑफ 100 भी ले सकता है और हमारा ऑब्जेक्टिव यही है कि बच्चा किस तरीके से 100 आउट ऑफ 100 ले और अपने गोल्स को अचीव करे। तो examiner ने इस कोर्स को किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करा हुआ है, सबसे पहले हम उसको डिस्कस करते हैं और किस तरीके से उसने सेक्शन वाइज इस कोर्सेज को ब्रेक किया हुआ है। तो सबसे पहले उसने 100 मार्क्स को तीन पार्ट्स में तोड़ा है, section A, section B and section C. Section A जो है वो 20 मार्क्स का है जिसमें वो टेस्ट कर रहा है बिजनेस मैथ की स्किल्स, कि आपकी अंडरस्टैंडिंग बिजनेस मैथमेटिक्स की कितनी है। उसको उसने तीन चैप्टर्स में तोड़ा है। सबसे पहला चैप्टर है Coordinate Geometry, जिसमें वो पूछता है स्लोप के बारे में, इंटरसेप्ट के बारे में, वर्टेक्स के बारे में। तो हम उसको इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे जब आगे आगे फर्दर वीडियोस में हम इसको देखेंगे। उसके बाद पूछता है Calculus. Calculus को ज़्यादातर लोग जानते हैं डेरिवेटिव्स के नाम से। डेरिवेटिव्स उसमें किस तरीके से उसकी एप्लीकेशंस भी होती है जिसमें रेवेन्यू फंक्शन, डिमांड फंक्शन, वो सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद आता है Matrices and Determinants. Matrices and Determinants की रियल लाइफ एग्जाम्पल से हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद आता है सेक्शन बी, जो एलिमेंट्री Statistics, Statistics का एक मेजर पार्ट मगर इंट्रोडक्टरी पार्ट है। उसमें Statistics की सिर्फ बेसिक चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे, जिसमें सबसे पहले Introduction. Introduction में Statistics जो परफॉर्म होती है वो होती है डेटा के बेसिस में। तो डेटा किस तरीके से कलेक्ट होता है और डेटा की कितनी फॉर्म्स हैं उसको हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। Second, measure of central tendency, data की प्रॉपर्टीज़ क्या क्या होती हैं जिसमें मीन, मीडियन, मोड, क्वार्टाइल, ये सबको हम डिस्कस करेंगे। फिर सेक्शन, सेक्शन बी का थर्ड चैप्टर होता है Measure of Dispersion, कि डेटा में वेरिएंस कितना है और वो डेटा जो है आपस में डिविएट कितना कर रहा है उसको पढ़ेंगे हम इंशाल्लाह। उसके बाद regression and correlation. Regression and correlation में डेटा में आपस में रिलेशनशिप कितना है, लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप है, शॉर्ट टर्म रिलेशनशिप है, उसको डिस्कस करेंगे। उसके बाद Index Number. Index Number जो है वो निहायत ही प्रैक्टिकल टॉपिक है। उसमें क्या होता है, Index Number पे ज़्यादातर हम लोग प्रैक्टिकल अप्रोच में यूज़ भी करते हैं, जैसे डेमोग्राफी, डेमोग्राफी होती है आपकी, सेंसस होते हैं, उसमें इसकी यूज़ होती है। जैसे हम करंट ईयर को देखते हुए, बेस, बेस ईयर को देखते हुए करंट ईयर का डेटा को प्रिडिक्ट करते हैं, फ्यूचर को प्रिडिक्ट करते हैं। तो Index Number पे हम उन उन सब चीज़ों को पढ़ेंगे डिफरेंट अप्रोचेज में, जिसमें आपकी पाशी Index Number आता है, फिशर Index Number आता है। तो हम उन सब चीज़ों को इंशाल्लाह वो बहुत डीप में जाके इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। उसके बाद सेक्शन सी आता है। सेक्शन सी में ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। इस पार्ट में लोग ज़्यादातर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि इस पार्ट की बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से लोग समझ नहीं पाते, क्योंकि अगर काउंटिंग टेक्निक से मैं बात करूं, काउंटिंग टेक्निक्स में भी डिफरेंट टेक्निक्स आती हैं जिसमें कम्बिनेशन होती है, परम्यूटेशन होती है। उसको कहाँ कहाँ हम कम्बिनेशन यूज़ करते हैं, कहाँ कहाँ हम परम्यूटेशन यूज़ करते हैं, बच्चा उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाता। तो इंशाल्लाह हम जब इसको डिस्कस करेंगे तो हम उसको एग्जाम्पल से बच्चों को समझाएंगे कि किस तरीके से काउंटिंग टेक्निक्स को हम यूज़ करेंगे। उसके बाद Probability, Probability में इन दोनों चैप्टर का एक बहुत मेजर लिंक है। उसके बाद Probability distribution, Probability distribution की तीन टाइप्स हैं, जैसे बायनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन है, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है। उसकी एग्जांपल्स से हम उसको सॉल्व करेंगे, पास पेपर को सॉल्व करेंगे और उसकी अप्रोचेस के ये यूज़ क्यों करते हैं, क्योंकि हम लोग को रट्टे से, फॉर्मूले से समझ तो आ जाता है, मगर ये समझ में नहीं आता कि इसको यूज़ कब करना है, कहाँ पर इसकी इम्प्लीकेशंस हैं। उसके बाद Sampling है, Sampling की टेक्निक्स होती हैं, डिफरेंट टेक्निक्स होती हैं Sampling की, जिसमें Probability, Probability Sampling होती है, नॉन Probability Sampling होती है। फिर आता है स्टैटिकल इंटरफेरेंस, ये भी एक मेजर पार्ट है जिसमें बच्चा नहीं पढ़ पाता, सही तरीके से नहीं समझ पाता। टी टेस्ट डिस्ट्रीब्यूशन है, काई स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन है, जेड टेबल डिस्ट्रीब्यूशन है, वो बच्चा नहीं समझ पाता कि इसको यूज़ क्या करना है। फॉर्मूले से hypothesis, null hypothesis, alternate hypothesis कब रिजेक्ट करना है, कब उसको एक्सेप्ट करना है, बच्चा नहीं समझ पाता। अच्छा, इस कोर्स को डिस्कस करने के लिए हम दो बुक्स का इस्तेमाल करेंगे, जिसमें सर हामिद अब्दुल हकीम, जिसको, जिनसे मैंने खुद भी पढ़ा हुआ है, वो मेरे खुद टीचर रह चुके हैं। उसके बाद सर शाहिद जमाल की बुक, सब सबको पता होगा सर शाहिद जमाल के बारे में। अच्छा, इन ये बुक सिर्फ एक ही बुक नहीं है, ये दो बुक्स होती है, एक बिजनेस मैथ की अलग बुक है, Statistics की अलग बुक है। तो इंशाल्लाह जब हम सवाल सॉल्व करेंगे तो मैं उस बुक का रेफरेंस देकर आपको उधर ही से इंशाल्लाह सवाल सॉल्व करवाऊंगा। Thank you. आगे इंशाल्लाह हम सेक्शन बी से हमारा जो स्टार्ट होगा वो सेक्शन बी के Introduction से स्टार्ट होगा। पहले हम इस 40 मार्क्स को कवर करने की कोशिश करेंगे, उसके बाद इंशाल्लाह हम फर्दर मूव करेंगे। Thank you, thank you for your time.